Good morning guys. So आज का टॉपिक जो है हमें हमारा रहेगा blood groups. Blood groups means blood की grouping कैसे की जाती है। blood grouping के के अंदर हमारे तीन सब टॉपिक्स आते हैं। जैसे पहला टॉपिक आएगा कंपैटिबिलिटी, सेकंड आएगा ए बी ओ grouping, तीसरा आएगा आर एच grouping. अब ये है क्या वन बाय वन। जैसे कंपैटिबिलिटी जब हमने बोला, कंपैटिबिलिटी मीन्स जहाँ हम देखते हैं कि जो पेरेंट्स से प्रोजनी तक क्या सिस्टम रहता है, मतलब पेरेंट्स में से फादर और मदर का ब्लड ग्रुप जो रहेगा उसके हिसाब से उसकी डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस होती हैं। उनका एक चेकर बोर्ड बनाया जाता है, पनेट स्क्वायर जिसको बोलते हैं, genetic square. On that basis हम ये डिसाइड करते हैं कि फादर और मदर का कौन सा चांसेस है, प्रोबेबिलिटी क्या है कि बच्चे में कौन सा ग्रुप आएगा। जैसे अगर हम इसको डिटेल में पढ़ें कंपैटिबिलिटी को, तो इसमें हम ये देखते हैं कि हमारा जो पर्टिकुलरली जीन है जो ब्लड ग्रुप बनाता है उसके तीन जीन्स होते हैं जिनको हम कैपिटल से डिनोट करते हैं। अगर ए ग्रुप होता है तो I A, capital I A, capital I B जो होता है वो हमारे बी ग्रुप के लिए होता है। लेकिन जो हमारा ओ ग्रुप का ब्लड ग्रुप होता है उसका रिसेसिव यानी कि स्मॉल आई, मतलब ये क्या कहने का मतलब है, क्या डोमिनेंट क्या रिसेसिव। बेसिकली जो ये जीन होते हैं हमारे में जीन्स क्या होते हैं कि एक जीन जो जो ज़्यादा इफेक्ट दिखाएगा उसको डोमिनेंट कैरेक्टर बोलते हैं, जिसके कैरेक्टर्स ज़्यादा दिखेंगे, और जो जिसके कैरेक्टर्स दब जाएंगे दूसरे के सामने उसको रिसेसिव बोलेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास पेरेंट है उसके पास ए ग्रुप है और ए का जीन हमेशा डोमिनेंट रहता है, पेरेंट बी जो है उसके पास अगर ओ ग्रुप है, ओ के दोनों जीन रिसेसिव है, तो इन दोनों केसेस में जो पेरेंट वन है उसका जीन पेरेंट टू के जीन को डोमिनेंट करेगा और इस कारण से जो बच्चा है उसके अंदर जो जीन है वो पेरेंट वन का होगा, यानी कि वो ए होगा। सेम अगर इस बार पेरेंट ए जो है वो ओ होगा और पेरेंट बी, पेरेंट सेकंड जो है वो बी होगा, तो बी का जीन एज यूजुअल हमें पता है वो डोमिनेंट जीन है क्योंकि ओ वाला जो है वो रिसेसिव है, यानी कि वो दब जाएगा, इसलिए इस टाइम बच्चे के अंदर पेरेंट बी का जीन आएगा, यानी कि वो बी ग्रुप होगा। सो, इसी तरह से अब यानी कि ओ ग्रुप वाले जो हैं हमारे वो कौन से होंगे, ए और बी में कैसे बनेंगे, ए बी कैसे बनेगा। सो ए वाला डोमिनेंट दोनों होंगे तो ए ट्रांसफर होगा, बी में दोनों पेरेंट बी होंगे तो बच्चे में बी होगा। अब अगर फॉर एग्जाम्पल एक पेरेंट ए होगा दूसरा पेरेंट बी होगा, तो बच्चे में दोनों डोमिनेंट जीन्स आपस में को डोमिनेंस दिखाएंगे। को डोमिनेंस यानी कि दोनों अपना अपना इक्वली कैरेक्टर शो करेंगे और उस कारण से दोनों के जीन बराबर बच्चे के अंदर आएंगे, तो तब बनेगा हमारा बच्चा वो जिसका ए बी ग्रुप होगा।
अब यानी कि ए ग्रुप तो हमें समझ आ गया कैसे बनता है कि मींस चाहे फादर चाहे मदर में से दोनों में ए हो या एक में भी ए हो तो ए ग्रुप बन गया। बी भी हमें ऐसे समझ आ गया, ए भी समझ आ गया। अब ये ओ ग्रुप कैसे बनता है? ओ ग्रुप तभी आएगा, तभी कैरेक्टर दिखेंगे जब दोनों पेरेंट के अंदर ये रिसेसिव वाला जीन होगा, यानी कि पेरेंट भी ओ ग्रुप होना चाहिए, मतलब फर्स्ट पेरेंट भी ओ ग्रुप होना चाहिए, सेकंड पेरेंट भी ओ ग्रुप होना चाहिए। तभी जब दोनों पेरेंट्स के रिसेसिव जीन्स मिलेंगे तब जाके जो बच्चा है उसमें ओ ग्रुप आएगा। सो ओ ग्रुप के चांसेस बहुत इसीलिए कम होते हैं जब भी पेरेंट दोनों ही रिसेसिव जीन के होंगे। सो ये था हमारे कंपैटिबिलिटी, मींस पेरेंट्स का जीन जो है वो पेरेंट्स से प्रोजनी तक यानी कि बच्चों तक जीन कैसे ट्रांसफर होता है, और हमारा blood group A B A B O जो चार ग्रुप्स है वो कैसे बनते हैं। इसका सेकेंड सब टॉपिक जो है हमारा वो आता है हमारा A B O grouping. Means A B O grouping के बेसिस पे कैसे करते हैं हम। बेसिकली क्या होता है, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं हर इंडिविजुअल के अंदर ये जो ग्रुप होता है ये किससे, किस पे निर्भर करता है, हमारी आरबीसीज। तो हर किसी की आरबीसीज के ऊपर डिपेंड करता है, उस आरबीसीज की सरफेस पे एक स्पेशल प्रोटीन होता है, उस प्रोटीन का नाम है एंटीजन। उस एंटीजन का प्रेजेंस और एब्सेंस और टाइप ऑफ एंटीजन पे निर्भर करता है कि उस बंदे का जो ब्लड ग्रुप है वो कौन सा रहेगा। सेकेंड चीज, उसके ब्लड में जो प्लाज्मा है, जो हमने येलो कलर का वो फ्लूइड, स्ट्रॉ कलर फ्लूइड बोलते हैं, उस प्लाज्मा के अंदर अलॉन्ग विद अदर सब्सटेंसेस उसमें एक और चीज बाकी चीजों के होते हुए भी एक होती है एंटीबॉडीज, और वो स्पेशल टाइप ऑफ एंटीबॉडीज होंगी। जैसे क्या, for example A group, A group के जो आरबीसीज होंगे उनके आरबीसीज के ऊपर जो सरफेस एरिया होगा उस सरफेस पे यानी कि जो मेम्ब्रेन होगी, आरबीसीज की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, उस मेम्ब्रेन के ऊपर स्पेशल प्रोटीन्स होंगे, यानी कि एंटीजन ए होगा। तो ए ग्रुप का एंटीजन ए। तो ये जो पेशेंट है या सॉरी ये जो इंडिविजुअल है, इस इंडिविजुअल के ब्लड का जो प्लाज्मा है उसमें एंटीबॉडीज बनेंगे अगेंस्ट बी। क्यों? क्योंकि इसके पास बी एंटीजन नहीं है। सो ये ए एंटीजन होने के कारण जो एंटीबॉडीज बनाएगा एंटी बी बनाएगा, यानी कि अगर बी का ग्रुप वाले का ब्लड इस ए वाले को दिया जाए तो ये एंटीबॉडीज बनाएगा अगेंस्ट उस बी के खिलाफ, और जिसके कारण ए का जो है वो कोलैप्स हो जाएगा। सो सेम इसी तरह से जो बी ग्रुप वाला इंडिविजुअल होगा उसके आरबीसीज पे हमारा बी एंटीजन होगा, और उस इंडिविजुअल के जो प्लाज्मा होगा उस प्लाज्मा के अंदर जो एंटीबॉडीज होंगी वो एंटी ए बनेगा।
अब ए और बी का हमने समझ लिया तो ए बी ग्रुप जो होगा, ए बी ग्रुप के जो एंटीजन्स है उसके सरफेस पे दोनों एंटीजन प्रेजेंट होंगे, एंटीजन ए भी होगा, एंटीजन बी भी होगा। सो दोनों एंटीजन होने के कारण जो उसका प्लाज्मा है उसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं प्रेजेंट होगी, इसलिए ये ग्रुप हमारा जो ब्लड है हर किसी से एक्सेप्ट करता है। इसीलिए हम ए बी को हमेशा यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये ब्लड ए से भी ले सकता है, बी, बी से भी ले सकता है और ए बी से तो लेगा ही लेगा, प्लस अलोंग विथ ये ओ से भी ले सकता है। क्यों? क्योंकि अब जो हमारा चौथा ग्रुप है ओ, ओ के जो सरफेस है आरबीसीज की, वहां पे कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है। सो, कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, इस कारण से वो जब ग्रुप ए में या ग्रुप बी में जाता है या ए बी में भी जाता है, इसके खिलाफ कोई एंटीबॉडीज नहीं बनेगी क्योंकि इसकी सरफेस पे कोई एंटीजन नहीं है। लेकिन ये खुद किसी दूसरे का ब्लड नहीं ले सकता, because अगर इसके पास ए आ जाए या बी आ जाए या ए बी आ जाए तो उनके ऊपर एंटीबॉडीज, एंटीजन्स प्रेजेंट होंगे। सो because of that ये ओ जो है ये एंटीबॉडीज बनाएगा। सो, यानी कि हमने देखा ए बी ओ grouping में हमारे चार ग्रुप्स बन गए, ए बी, ए बी और ओ, और जिस जिसके ऊपर जिसके खिलाफ एंटीबॉडीज होंगी वो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनाता जाएगा। यानी कि इन शॉर्ट हम अगर डोनर की बात करें तो हमारा ए जो है वो ए और ओ दोनों से ब्लड ले सकता है। बी की बात करें तो वो बी से और ओ से ब्लड ले सकता है। ए बी की बात करें तो वो ए से भी लेगा, बी से भी लेगा, ए बी से भी लेगा, ओ से भी लेगा। सो यूनिवर्सल रेसिपिएंट हो गया। सो ओ जो है हमारा वो लेगा तो सिर्फ ओ से अपने ब्लड, लेकिन वो ओ वो किस किस को डोनेट कर सकता है, वो ए को भी देखा हमने डोनेट कर सकता है, बी को भी डोनेट कर सकता है, ए बी को भी डोनेट कर सकता है और ओ को भी डोनेट कर सकता है। So O is a universal donor. ठीक, अब देखो क्या होता है, अब जो हमारा तीसरा grouping है इसमें आप सबको तो पता ही है, जैसे आर एच फैक्टर हमारे competitiveexams में मोस्टली तो हमारे ए बी ओ और ए बी ये grouping ही पूछा जाता है, लेकिन आर एच की grouping में आपसे ये पूछा जाता है कि आर एच फैक्टर जो है वो किसने दिया, तो वो हमारा विनर एंड लैंडस्टीनर उन्होंने दिया था। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सबसे पहले एक मंकी था, उनके ब्लड ग्रुप पे वो कुछ रिसर्च चल रही थी और अचानक से देखा उन्होंने कि रिसस मंकीज जो है उन रिसस मंकीज की सरफेस पे, आरबीसीज की सरफेस पे इन एंटीजन्स को छोड़ के, एंटीजन ए और बी को छोड़ के उनके आरबीसीज के ऊपर एक स्पेशल टाइप का एक और टाइप का प्रोटीन था। उस प्रोटीन का नाम भी वो, मतलब वो एक एंटीजन ही था, एक और टाइप का एंटीजन था। और इन्होंने इसका नाम आर एच फैक्टर क्यों रखा, because of this rhesus monkey, क्योंकि रिसस मंकी में ही सबसे पहले मिला था। और जब ये रिसस मंकी के ब्लड रिसर्च हुआ तो उसके बाद धीरे धीरे देखा गया कि ह्यूमन बींग्स में लगभग लगभग 80% पॉपुलेशन ऐसी थी जिनके सरफेस पे ये एक्स्ट्रा एंटीजन मिल रहा था, और जिसमें भी हमें ये प्रेजेंट मिल रहा था हमने उनको पॉजिटिव रखा, सो आर एच पॉजिटिव।
और जिन सेल्स में नहीं मिल रहा था आर एच नेगेटिव इसीलिए हमारे कुछ इंडिविजुअल्स आर एच पॉजिटिव होते हैं आर एच या आधे कुछ आर एच नेगेटिव होते हैं। और ऑन that basis हमारे ब्लड ग्रुप्स जो हैं वो अब बन जाते हैं A positive B positive A B positive O positive अब ये वाले जिनके अंदर एंटीजन प्रेजेंट थे, लेकिन जिनके अंदर नहीं है तो उनके अंदर के हिसाब से हम बोलते हैं A negative B negative A B negative O negative अब ये नेगेटिव वाले जो हैं, वो क्या है? उनकी बॉडी के ऊपर ये एक्स्ट्रा एंटीजन प्रेजेंट नहीं होगा और आर एच पॉजिटिव वाले में एंटीजन प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे भी हम पॉजिटिव नेगेटिव उसी हिसाब से लेते हैं कि जिसके ऊपर प्रेजेंट होगा, यानी कि पॉजिटिव वाला, अगर हम किसी नेगेटिव वाले को दे देते हैं तो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनेंगी और वो वहाँ पे अगेन हमारा ब्लड ग्रुप ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा। सो, अगर हम in total along with R H positive generally A B O and A B को देखकर हम ये बोले कि पॉजिटिव नेगेटिव के साथ हम फाइनली हमारा यूनिवर्सल डोनर कौन रहता है तो वो रहेगा ओ नेगेटिव और यूनिवर्सल एक्सेप्टर।